दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि sabziyon ke beej उगाना कितना आसान है। अगर आप कुछ ट्रिक इस्तेमाल करेंगे तो आपके sabziyon ke beej खूब जल्दी से जर्मिनेट हो जाएंगे। और सबसे ख़ास बात है इस वीडियो की कि वो दसों बीज आपके घर के किचन में मौजूद होगी। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों, आपका एक बार फिर से अपने ही gardening channel gardening with moms में बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ ऐसी sabziyon ke beej लगाएंगे जिन्हें रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब कि सीधा हार्वेस्टिंग वाले पॉट में ही आपको सीड grow करने हैं। ऐसे में सबसे पहले नंबर पर आता है दोस्तों सरसों के दाने, जो हम मसाले के तौर पर खाने में इस्तेमाल करते हैं। सभी के घर पर किचन में आसानी से मिल जाता है। तो ये सरसों के दाने लगाने का तरीका भी आप देख लें। मिट्टी की बात करें तो मिट्टी आपको जैसी पसंद है, जैसे आपको सहूलत है, आपके घर में जिस तरीके की मिट्टी है आप उसी में लगा दीजिए। स्पेशल मिट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस मिट्टी बहुत ज़्यादा चिकनी या जमी हुई नहीं होनी चाहिए। अगर है तो उसमें थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट आप बालू मिला लें अच्छे से, तो वो मिट्टी फिर आपकी भुरभुरी बन जाएगी। इस तरीके से थोड़ी सी क्यारी बना करके सरसों के seeds जो है उसमें आपको डाल देना है और ऊपर से हल्की मिट्टी से कवर कर देना है। ध्यान रहे, अगर आपके बीज का साइज बहुत ज़्यादा छोटा है, जैसे कि ये सरसों के दाने बहुत ज़्यादा छोटे बीज हैं, तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मिट्टी की परत नहीं डालनी है, नहीं तो ये जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे। तो जितना ज़्यादा साइज बड़ा होता जाएगा उतनी ज़्यादा मिट्टी हम डालेंगे और साइज जितना कम रहेगा मिट्टी उतनी कम डालेंगे। ये बात का आप ध्यान रखें। दूसरे नंबर पर है दोस्तों मेथी के दाने। विंटर के सीज़न में मेथी के जो साग होते हैं काफ़ी ज़्यादा खाने में अच्छे लगते हैं। ऐसे में मेथी के दाने से आप मेथी के साग उगा सकते हैं बिल्कुल घर में अच्छे से। तो इस तरीके से इसे भी सरसों के दाने के जैसा थोड़ी सी क्यारी आपको बना लेनी है और उसके बाद मेथी के seeds आपको इसके अंदर डाल देना है। ये भी आपको किचन में आसानी से मिल जाएंगे। अगर आप बिगिनर हैं और आप चाहते हैं कि आप kitchen gardening करें तो अपने घर से ही इस तरीके के seeds लगा सकते हैं। ये आसानी से जर्मिनेट हो जाते हैं और कम केयर में आपको खूब अच्छी हार्वेस्टिंग मिलेगी। तो इस तरीके से क्यारी बना के मेथी के दाने भी हमें डाल देने हैं। ये वही मेथी के दाने हैं जो हम एज ए मसाला फ़ोरन के तौर पर खाने में इस्तेमाल करते हैं। ये ना हाइब्रिड हैं ना देसी हैं, बस किचन से निकले हुए बीज हैं। तो ऊपर से मिट्टी भी आपको इसी प्रकार से डाल देना है, बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं देना है। जिस तरीके से सरसों के दाने को कवर किया था उसी तरीके से इसको भी कवर कर देना है। बस इतना ही मिट्टी डालना है कि जब आप पानी वगैरह दें तो ये बाहर ना निकलें। अब तीसरे नंबर पर है दोस्तों धनिए के बीज। अगर आप धनिए के बीज भी मेथी और सरसों की तरह लगा देते हैं तो हो सकता है जर्मिनेट देर से हो और सभी seeds जर्मिनेट ना हो पाएँ, क्योंकि धनिए के बीज अगर आप साबुत मिट्टी में लगा देते हैं तो उतना अच्छा जर्मिनेशन रेट नहीं देखा जाता है। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। धनिए के बीज ले लें, इसे या तो रात भर फुला दें फिर मिट्टी में लगाएं, या फिर दूसरा तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं जो मैं हमेशा करती हूँ। धनिए के बीज को थोड़ा सा आप किसी ईंट पत्थर से या फिर बेलन से थोड़ा सा आप चूर लें, बहुत ज़्यादा बारीकी से नहीं करना है, बस हल्के हल्के बस बीज जो है इसके स्प्लिट हो जाने चाहिए।
इस तरीके से। बस इतना ही आपको इसे कूटना है, वो बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं, हल्के हाथों से कूटिएगा। उसके बाद फिर से क्यारी बनानी है और इस कूटे हुए स्प्लिट बीज को यहाँ पर आपको डाल देना है और उसके बाद फिर से मिट्टी से कवर कर देना है। और उसके बाद आपको एक काम और करना है बीज लगाने के बाद, और एक सावधानी बरतनी है, वो भी मैं आपको वीडियो में आगे ज़रूर बताऊंगी। तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। साथ ही आपको कई सारे ऐसे ट्रिक मैं आपको बताऊँगी बीज उगाने के आगे और भी सब्जियों के, तो आप ध्यान से देखिएगा। तो आप घर पर भी काफ़ी सारे सब्जी आसानी से कम केयर में उगा सकते हैं। पॉट्स की साइज़ की बात करें तो पॉट का साइज़ आप देखिए बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, तीन से चार इंच पॉट का साइज़ है। तो इस तरीके के बीज उगाने के लिए जो सागनुमा बीज होते हैं उगने के बाद उनको आप छोटे-छोटे मतलब कम गहरे पॉट में भी उगाइएगा तो काफ़ी अच्छे से वो उग जाते हैं। इनके लिए बहुत ज़्यादा गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब दोस्तों चलते हैं दूसरे तरह के बीज उगाने के लिए जिन्हें रिपॉट की ज़रूरत पड़ती है। मतलब एक बार आपने बीज उगाया फिर आप उसे रिपॉट करें, लेकिन मैं आपको कुछ आसान से ट्रिक बताऊंगी। यहाँ पर हमने लिए हैं दोस्तों मटर के दाने। मटर के दाने वही हैं जो पीस, जो एक क्रीपर वाइन होता है, वो जो पौधे में फलता है, उसको आप खाने वाले जो chhole होते हैं उसके बीज से भी आप उसके पौधे उगा सकते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर चौदह इंच का Grow bag लिया है। चौदह इंच के Grow bag में आप दो से तीन मटर के पौधे आप एक Grow bag में उगा सकते हैं, खूब अच्छे से चलेंगे। लगाने का तरीका आप देख लीजिए दोस्तों, मटर के दाने जो हैं इसके बीज के तौर पर अगर हम देखें तो थोड़े बड़े साइज के हैं, तो कम से कम एक इंच गड्ढा करके ही इस बीज को डालेंगे। ऊपर ऊपर से अगर हम इसे डाल करके छोड़ देंगे तो ये अंकुरित नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके के बीज के लिए कम से कम एक इंच का गड्ढा ज़रूर करें। लेकिन यहाँ पर देखिए तीन पौधे ही एक Grow bag में चलेंगे, लेकिन यहाँ पर हम दस से पंद्रह इस दाने को लगा रहे हैं ताकि ये फिर हम बाद में डिसाइड कर पाएँ कि जो सबसे अच्छा हेल्दी प्लांट होगा उसे रखें और बाकी सबको हम निकाल दें। तो इसी तरीके से बीज अगर आप लगा रहे हैं तो जितने पौधे चाहिए उतने ही बीज मत लगाइए, कुछ ज़्यादा बीज लगाइए ताकि कुछ हो सकता है कि कुछ बीज जर्मिनेट ही ना हो, कुछ बीज जो हो सकता है बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, रिपोर्टिंग के बाद नहीं चले, इसीलिए कुछ ज़्यादा बीज लगाइए। उसके बाद दोस्तों जो अगला हमारा सब्जी का जो बीज है वो भी किचन से निकला हुआ है और ये है चना, मतलब कि ग्राम, जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। आप इसे दो तरीके से उगा सकते हैं, या तो सूखा चना आप मिट्टी में डाल दें तो भी वो जर्मिनेट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, या फिर इसे रात भर के लिए या पाँच से छः घंटों के लिए पानी में डाल करके फुला दें। उसके बाद फिर आप इसे अंकुरित कर दें। जब ये अंकुरित हो जाए उसके बाद चने को डाल दें तो उससे क्या होगा कि पौधा जो है थोड़ा जल्दी निकल जाएगा। और इस तरीके से अगर आप सूखा हुआ चना डालते हैं तो पौधा थोड़ा सा समय ले सकता है, लेकिन जर्मिनेट ज़रूर होगा। तो दोनों तरीके हैं आपके पास, कोई भी तरीका आपको पसंद है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से एक इंच का गड्ढा इसमें भी बनाना है और सेम मटर वाला प्रोसेस अप्लाई करना है। अब दोस्तों हम इसमें लगाएंगे आलू। सभी के घर में आलू ज़रूर होता है। अगर आप इस सीज़न, अभी बेस्ट समय है सितंबर के महीने में, अगर आप आलू लगा देते हैं तो आपको तीन महीने के बाद जब खूब ज़्यादा ठंडी पड़ेगी तो खूब सारे आलू हार्वेस्ट करने को मिल जाएंगे। आलू के जो पौधे होते हैं वो तीन महीने में बिल्कुल हार्वेस्ट करने लायक बन जाते हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ आलू लिए हैं। अच्छा, आलू जो है इस तरीके से आपने लिया है, इसके तीन तरीके हैं। इस तरीके से आलू को आप थोड़ा सा होल बना के, मतलब जिसमें आलू अच्छे से मिट्टी के अंदर चला जाए और खूब सारा मिट्टी इसके ऊपर कवर हो जाए, इतना बड़ा होल बना करके आपको आलू लगा देना है। ये तो हुआ पहला तरीका। दूसरा तरीका है दोस्तों, आलू के छिलके जो निकलते हैं, जो अक्सर हम फेंक देते हैं या फिर कंपोस्ट बिन में डाल देते हैं, छिलके को मिट्टी में भी आप लगा देंगे तो इस सीज़न में, ठंडा का सीज़न जैसे जैसे आएगा तो आप देखेंगे आलू के पौधे उसमें भी निकल जाते हैं। या फिर जो पुराने आलू हो जाते हैं, आप देखते हैं कि उसमें कुछ कुछ स्प्रॉटिंग होने लगती है, वैसे आलू को आप लगाएंगे तो काफ़ी जल्दी उसके प्लांट जो है आपको निकलते हुए दिखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब हम लगाएंगे प्याज। सभी के घर में प्याज ज़रूर मौजूद होता है। अगर आप तीन चार प्याज लगा देंगे तो तीन महीने बाद कम से कम आपको दो किलो जितना प्याज हार्वेस्ट मिल जाएगा। इसे लगाने के भी तीन तरीके हैं। इस तरीके से जो जड़ वाला भाग होता है काट करके अलग कर लें। अब जड़ वाले भाग को आप क्या करेंगे, मिट्टी में इस तरीके से लगा देंगे। जड़ वाला भाग याद रहे नीचे रहना चाहिए और ऊपर से मिट्टी को हम कवर कर देंगे। ये हुआ पहला तरीका। अब ये जो हिस्सा बचा है इसे हम अब ग्रो करने में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप इसे किचन में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो दूसरा तरीका है दोस्तों, अक्सर प्याज जब पुराने हो जाते हैं तो इस भाग से आपको हरे हरे पत्ते नज़र आएंगे। तो वो पत्ते जब निकलने लगे तब आप अगर प्याज को इस तरीके से लगा देंगे तो उससे क्या होगा कि जो प्याज का जो साग होता है हरा हरा, वो आप काफ़ी जल्दी हार्वेस्ट कर पाएंगे। नीचे प्याज आपके बनते रहेंगे और ऊपर से आप पत्ते हार्वेस्ट करते जाएंगे हर पंद्रह से बीस दिन में। अगर आपने बिना हरे पत्ते के भी प्याज लगा दिए, जैसे कि अभी मैं लगा रही हूँ, तो थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन हरे पत्ते आएंगे और नीचे प्याज भी आपके बनते रहेंगे। इसे भी आप तीन महीने बाद हार्वेस्ट कर सकते हैं, खूब सारे प्याज आपको मिलेंगे। नीचे से प्याज आपको एक ही बार हार्वेस्ट करना है, इसके पत्ते आप चार से पाँच बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों दूसरे बीज की तरफ। जो इसमें हम लगा रहे हैं उसमें सबसे पहला जो बीज है हमारा मिर्च का पौधा। विंटर के सीजन में जब शुरुआत होती है तो आप मिर्च का पौधा ज़रूर लगाइए। मिर्च का पौधा काफ़ी आसानी से जर्मिनेट हो जाता है और पौधा भी बन जाता है और खूब सारे मिर्च भी आपको देगा। आप इसे Grow bag में लगा सकते हैं, बड़े गमले में लगा सकते हैं, या फिर इस तरीके की थर्माकोल की पेटी है तो उसमें भी आप लगा सकते हैं। ये काफ़ी बड़े साइज का थर्माकोल का पेटी है तो इसमें आज हम तीन बीज लगाएंगे, जिसमें से सबसे पहला जो बीज है मिर्च के बीज। मिर्च के बीज आप कहाँ से लेंगे? जो लाल मिर्च होते हैं सूखे हुए, जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं, बस उन्हें ही तोड़ के आप अंदर से बीज इकट्ठा कर लें। सुखाने की और ड्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपने बीज निकाला और मिट्टी में आपको लगा देना है। खूब अच्छे से ये जर्मिनेट हो जाएंगे। अभी वीडियो के अंत में मैं रिजल्ट भी आपको दिखाऊंगी। हल्के हाथों से प्रेस कर देना है। ये भी बहुत ज़्यादा छोटे बीज हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं डालना है। अगला जो सब्जी है दोस्तों हमारा वो है करेले का बीज। करेले के बीज हम घर के ही करेले जो आए हैं मार्केट से, उसी से हमने बीज इकट्ठा किए हैं। इसका भी पौधा हमने लगाया है, खूब सारे करेले भी हमने इकट्ठा किए हैं। वीडियो भी है मेरे चैनल पर, आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। करेले के बीज को भी एक इंच जितना गड्ढा करके बीज लगा देने हैं, क्योंकि इसके बीज थोड़े बड़े साइज के होते हैं। खूब सारे बीज लगाइए, जो सबसे हेल्दी पौधा होगा उसे रहने देना है, बाकी सबको हटा देना है। अगला जो हमारा सबसे आखिरी सब्जियों का बीज है दोस्तों, ये है टमाटर। टमाटर मैं हर साल ग्रो करती हूँ और खूब सारे टमाटर हार्वेस्ट भी करती हूँ। ये बिल्कुल नॉर्मल टमाटर है जो घर में खाने के लिए इस्तेमाल होता है। अब इसमें से आपको क्या करना है, अंदर से कुछ बीज आपको निकाल लेने हैं। अगर आप इस तरीके से निकालेंगे तो बीज जो है काफ़ी आसानी से बाहर आ जाएगा। या फिर एक इसका दूसरा तरीका भी है जो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। यहाँ पर आप देखिए, इस तरीके से निचोड़ेंगे तो भी इसके जो पल्प हैं उसके साथ आपको बीज निकलते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पर हमने खूब सारे बीज इकट्ठा कर लिए। एक ही टमाटर से आपको बहुत सारे बीज मिल जाएंगे, तो एक ही टमाटर इस्तेमाल कीजिएगा। अब इस टमाटर के बीज को भी हल्का सा हम स्पेस बनाएंगे मिट्टी में, बहुत ज़्यादा गहरा नहीं बनाना है और इस तरीके से डाल देना है। टमाटर के बीज एक साथ भी अगर आप डाल देते हैं मिट्टी में एक ही जगह पर, तो भी वो जर्मिनेट हो जाते हैं। जैसे करेले के बीज हैं, मटर के दाने हैं, चने के दाने हैं, वो थोड़ा दूर दूर पर डाला जाता है। लेकिन ये जो टमाटर वाले बीज हैं या फिर मिर्च वाले जो बीज हैं या सरसों के बीज हैं, जो छोटे-छोटे बीज होते हैं, ये एक साथ भी काफ़ी ज़्यादा जर्मिनेट हो जाते हैं। कहने का मतलब है कि बहुत दूर दूर एक एक बीज अलग-अलग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसे भी हमने हल्की मिट्टी से कवर कर दिया है। अब इस थर्माकोल की पेटी में तीन प्लांट आराम से चलेंगे, एक करेला का प्लांट, एक मिर्च का प्लांट, एक टमाटर का प्लांट। तो यहाँ पर मुझे याद रहे कि कौन से सेक्शन में कौन सा प्लांट है, ये याद रहने के लिए मैंने इस तरीके से लकड़ी से पार्टीशन बना दिया है। अब जो हमारा आखिरी काम है दोस्तों, वो है खूब सारा पानी देने का। जितने भी आप बीज लगाए हैं सब में खूब सारा पानी दीजिए। उसके बाद अगले दिन फिर मत दीजिएगा, अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली रहे तो मत दीजिए। हाँ, थोड़ी अगर ड्राई लगे तो फिर भर करके पानी ज़रूर दीजिएगा, जिससे बीज में मॉइस्चर बना रहे और बीज आराम से जर्मिनेट हो जाए। दूसरी जो सावधानी आपको बरतनी है, इसे डायरेक्ट सनलाइट से अभी बचाना है। पार्शियल शेड में रखिएगा, जहाँ पर थोड़ी बहुत धूप आए तो कोई हर्ज नहीं है, खूब ज़्यादा धूप इसे अभी नहीं लगना चाहिए। अगर आपको एक से ज़्यादा मिर्च के या फिर करेले के या टमाटर के पौधे उगाने हैं तो फिर आप अलग-अलग गमले में भी जब इसके बीज जर्मिनेट हो जाएं इस तरीके से, तो आप अलग-अलग गमले में भी इसे शिफ्ट करके खूब सारे पौधे बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मिर्च के बीज किस तरीके से जर्मिनेट हुए हैं और सभी पौधे बिल्कुल हेल्दी हैं और ये बिल्कुल घर के मिर्च से ही कलेक्ट किए हुए सीड से ग्रो हुए हैं। इसका भी एक सेपरेट वीडियो है, चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। तो दोस्तों अब वक्त है उनके नाम हाईलाइट करने का जिन्होंने मेरे पिछले वीडियोस में सही जवाब दिया था। तो उनके नाम है संध्या जी वाराणसी से, मीनाक्षी शर्माली बीकानेर से, सुमन सिंह जी दिल्ली से, सुल्ताना शेख चंद्रपुर महाराष्ट्र से, पूनम कटारिया जी, तबस्सुम शेख पुणे से, राधा शर्मा रायपुर से। तो दोस्तों आज की वीडियो का सवाल है कि मैंने चने और मटर के बीज कितने इंच के Grow bag में ग्रो किया है। तो जवाब मेरे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जवाब के साथ अपना नाम, आपके शहर का नाम जरूर मेंशन कीजिएगा। तो ये तो हो गई दोस्तों जो कॉमन 10 चीज़ें हमारे घर पर मौजूद होती है, उससे हम kitchen gardening की शुरुआत कर सकते हैं। इसके अलावा और भी ऐसी अनगिनत चीज़ें हैं जो आपको घर में मिल जाएगी, आपको बाज़ार से या फिर ऑनलाइन ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, महंगे महंगे बीज में पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप बिगनर हैं तो आप इसकी शुरुआत यहाँ से ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपको gardening की अच्छी खासी जानकारी है तो आप मेरे साथ अपने अनुभव ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं कि और कई सारे बीज हम घर पर उगा सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपने कई सारे बीज लगाए हैं और बीज आपके जर्मिनेट हो गए हैं, रिपोर्टिंग के लायक बन गए हैं, तब आप किस तरीके की मिट्टी में आप उन्हें लगाएंगे। अभी तो हमने नॉर्मल मिट्टी का इस्तेमाल किया है बीज लगाने के लिए, लेकिन उसके लिए एक स्पेशल वीडियो है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं या फिर उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। प्लांट्स रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। मैं मिलूंगी आपसे परसों, तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.